आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मथुरा के प्रसिद्ध पेड़े। इन पेड़ों को बनाने के लिए हमें ना तो मावा ना ही चाशनी का इस्तेमाल करने वाले हैं और फिर भी ये पेड़े बहुत ही टेस्टी और बहुत ही कम सामान में के अंदर बनके तैयार हो जाएंगे। तो इस Janmashtami पर कान्हा जी के लिए आप भी इन पेड़ों को जरूर बनाइएगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए कान्हा जी के लिए हम प्रसाद बनाना शुरू करते हैं। तो पेड़े बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई के अंदर डालेंगे यहाँ पे देसी घी। तो एक चम्मच इसके अंदर हम देसी घी डालेंगे और जब घी मेल्ट हो जाएगा तो हम इसके अंदर डाल देंगे यहाँ पे मिल्क पाउडर। तो यहाँ पे मैंने एक कप मिल्क पाउडर का इस्तेमाल किया है, आप कोई सा भी मिल्क पाउडर इसके अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। और गैस की बिल्कुल लो फ्लेम रखेंगे, मीडियम या फिर हाई फ्लेम इसके ना रखें। और इसी तरीके स्पैचुला से लगातार चलाते हुए हम इसको गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हम अच्छे से पकाएंगे, जब तक मिल्क पाउडर अच्छे से गोल्डन कलर का ना हो जाए। अगर आपको लगे कि मिल्क पाउडर नीचे से चिपक रहा है तो आप स्पैचुला से इसी तरीके से इसको दबाते हुए इसी के अंदर आप इनको मिलाते जाएं। मिल्क पाउडर बहुत हल्का होता है तो ये कढ़ाई के अंदर बहुत ही जल्दी चिपक जाता है। इसे आप बीच में ना छोड़ें, लगातार इसी तरीके से इसको चलाते रहें और गैस की बिल्कुल लो ही फ्लेम रखें। और आप देख सकते हैं 10 मिनट बाद हम चेक करेंगे जो इसका कलर है पहले से काफ़ी चेंज हो चुका है। तो इसे हम थोड़ी देर के लिए और पका लेंगे। अब इसे पकाते हुए मेरे को टोटल 15 मिनट हो चुके हैं। बस इससे ज़्यादा हम इसका कलर नहीं चेंज करना है, नहीं तो इसके अंदर हल्का सा कड़वापन आ जाएगा। तो अब हम इसके अंदर डालेंगे यहाँ पे दूध। तो यहाँ पे मैंने उबला हुआ ठंडा किया हुआ दूध का इस्तेमाल किया है, आप कच्चे दूध का इस्तेमाल ना करें। तो यहाँ पे मैंने आधा कप दूध लिया है। थोड़ा थोड़ा करके हम इसके अंदर दूध को डालते जाएंगे और स्पैचुला से इसको अच्छे से हम मिलाते जाएंगे। तो इसी तरीके से हम सारा दूध इसके अंदर डाल देंगे और गैस की बिल्कुल लो ही फ्लेम रखेंगे और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे और इसको बिल्कुल डो फॉर्म में ले आएंगे। ऐसे मैंने और भी पेड़े की रेसिपी मेरे चैनल पे डाल रखी है, तो उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां जाके उनको चेक कर सकते हैं। मिठाई को हम 2 मिनट के लिए और पका लेंगे, फिर हम यहाँ पे हम गैस को बंद कर देंगे। गैस को बंद करने के बाद में इसे 1 मिनट के लिए और इसे लगातार चलाते रहें क्योंकि कढ़ाई अभी बहुत गर्म है। अब इसे हम ठंडा करने के लिए एक खुले बर्तन के अंदर हम इसे निकाल देंगे। इसे आप ज़्यादा ठंडा नहीं करें, जब हल्की सी गुनगुनी मिठाई रहे बस उतना हम इसको ठंडा करना है। और बीच में आप इसको हाथ से एक बार अच्छे से मसल लें ताकि इसके अंदर अच्छे से दाने आ जाएं। अब इसके अंदर हम डालेंगे यहाँ पे एक चौथाई कप यहाँ पे चीनी। चीनी की जगह आप मिश्री पाउडर या फिर भूरे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हाथों को अच्छे से साफ करके मिठाई के अंदर इसको अच्छे से हमें मिला लेना है।
आप चाहें तो चीनी के साथ में थोड़ा मिल्क पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से चीनी को मिला लिया है। तो अब हम इसके पेड़े बनाएंगे। तो आप चाहें तो आप इसके अंदर पेड़े की शेप दे सकते हैं या फिर बर्फ़ी भी बना सकते हैं या फिर आप इनके लड्डू भी बना सकते हैं। तो इसी तरीके से हम इसके पेड़े बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं इसको इस तरीके से पेड़े की शेप बना के तैयार कर रही हूँ। तो सारे पेड़े हम इसी तरीके से बना के तैयार कर लेंगे। तो टोटल यहाँ पे मेरे दस पेड़े बन के तैयार हुए हैं। तो इन्हें हम डेकोरेट कर लेंगे यहाँ पे हम चीनी से। चीनी की जगह यहाँ पे नारियल का बुरादा भी ले सकते हैं या फिर आप थोड़ा सा मिल्क पाउडर से भी इसको डेकोरेट कर सकते हैं। तो इसी तरीके से हम सारे पेड़े डेकोरेट करके तैयार कर लेंगे। तो अब हमारे बहुत ही बढ़िया मुंह में घुल जाने वाले पेड़े बनके तैयार हो चुके हैं। तो सारे पेड़ों को हम इसी तरीके से डेकोरेट करके तैयार कर लेंगे। अब इन पेड़ों को देख के कोई बता ही नहीं सकता कि इन्हें हम मिल्क पाउडर से बना के तैयार किए हैं, वो भी बिना मावा और बिना चाशनी के। तो अब एक पेड़ा आपको यहाँ पे मैं तोड़ के दिखा रही हूँ। देखिए कितना सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाला पेड़ा हमारा बनके तैयार हुआ है। तो आप भी कान्हा जी के भोग के लिए आप भी इनको ज़रूर बनाएं और वीडियो आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं ऐसी नई और रेसिपी के साथ में।